Hello, dear students, a very good morning to all of you. And today uh, we will start the first chapter from our second book, Vistas. The chapter is the third level. इसकी समरी मैं ऑलरेडी आपको प्रोवाइड कर चुका हूँ, रिटन भी, और हमने और लाइव क्लास के दौरान भी इसकी समरी कम्प्लीटली डिस्कस की थी। आप जैसा समझे भी होंगे कि ये एक तरीके की साइक साइकिक या मैं कहूँ मेंटल डिसीज़ है, अ मेंटल स्टेट है, जो कि एक इंसान को एक अलग ही दुनिया में ले जाती है। वो एक तरीके की टेम्पररी रिफ्यूज है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं जैक फिनी के इस चैप्टर को, the third level. Before you read में लिखा है, have you ever had any curious experience which others find hard to believe? क्या आपके साथ कभी भी ऐसा कोई अनुभव हुआ है जिस पर दूसरों को मुश-, मुश्किल से विश्वास हो या फिर विश्वास करने में बड़ी दिक्कत हो? The presidents of the New York Central and the New York, New Haven and Hartford Railroad will swear on a stack of timetables. यहाँ पर चार्ली बोल रहा है, ठीक है, चार्ली जो है वो मेन लीड कैरेक्टर है हमारी इस स्टोरी का, वही नरेटर भी है, उसको नरेटर भी बनाया गया है। तो वो कहता है कि जो प्रेसिडेंट हैं न्यूयॉर्क सेंट्रल के, ये सब रेलवे स्टेशंस के नाम हैं, न्यूयॉर्क सेंट्रल के, द न्यूयॉर्क के, न्यू हेवन के और हेडफोर्ड रेल रोड के भी, will swear on a stack of time tables. वो अपने टाइम टेबल की कसम खाकर ये बात कहेंगे that there are only two, कि यहाँ पर तो केवल दो ही हैं, देयर आर ओनली टू। क्या टू हैं? लेवल। ठीक है, कि यहाँ पर तो केवल दो ही, अ, लेवल हैं, but I say there are three, पर मैं कहता हूँ देयर आर थ्री, पर यहाँ पर तीन लेवल हैं। चार्ली कहता है तीन हैं, जबकि ऑफिशियल्स का कहना है कि यहाँ पर तो केवल दो ही लेवल हैं। बिकॉज, क्योंकि I have been on the third level of the Grand Central Station, क्योंकि मैं ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन के तीसरे लेवल पर जा चुका हूँ। Yes, I have taken the obvious step, हाँ मैंने वो ज़रूरी कदम उठाया था उस ग्रैंड सेंट्रल के तीसरे क्या कहते हैं लेवल पर जाने का। I talk to a psychiatrist friend of mine, मैंने अपने एक मनोचिकित्सक दोस्त से बात की थी, अमंग अदर्स, उस समय वहाँ और लोग भी मौजूद थे। I told him about the third level at Grand Central, मैंने ग्रैंड सेंट्रल पर उसको थर्ड लेवल के बारे में बताया था। एंड ही सेड, और उसने कहा, it was a waking dream fish wish fulfilment. याद रखिएगा इसका क्वेश्चन ज़रूर आता है, वेकिंग, एक सेकेंड इसको और क्लियर कर लेते हैं।
Waking dream wish fulfilment. ठीक है, ये एक फ्रेज है, यानी जागती आँखों से सपना देखो और वो पूरा भी हो जाए। खुली आँखों से सपना देखना और वो सपना पूरा हो जाना, कुछ ऐसा जो कि लगभग असंभव है। ठीक है, तो उसने, चार्ली ने जब अपने दोस्त को बताया कि ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन पर तीसरा लेवल भी है, तो चार्ली के उस दोस्त ने इस सिचुएशन को जो नाम दिया वो था a waking dream wish fulfilment. He said I was unhappy. मेरे दोस्त ने मुझसे कहा कि मैं दुखी था। That made my wife kind of mad. ये बात सुनकर मेरी पत्नी जो थी वो पागल सी हो गई। But he but he explained that he meant the modern world is full of insecurity, fear, war, worry and all the rest of it. जब मेरे दोस्त ने कहा कि मैं दुखी हूँ तो ये सुनकर मेरी बीवी जो थी वो लगभग लगभग पागल सी हो गई। ठीक है, अ काइंड ऑफ मैड। पर बाद में उसने अपनी बात को एक्सप्लेन किया कि उसके कहने का मतलब था कि जो आजकल की ये दुनिया है is full of, ये भरी हुई है इनसिक्योरिटी से, फियर से, वरी से, वॉर से और ऐसी ही सब चीज़ों से। मतलब आज की जो ये दुनिया है इसमें कहीं ना कहीं चाहे वो अमीर हो चाहे वो गरीब हो, सभी के लिए इनसिक्योरिटी है, कोई ना कोई डर है, किसी ना किसी प्रकार की टेंशन्स लगी ही हुई हैं। तो ये जो चीज़ें हैं, and that I just want to escape, और इन सब चीज़ों से मैं बस बचकर निकलना चाहता था। ये चार्ली के लिए बोला था उसके दोस्त ने, साइकेट्रिस्ट दोस्त ने, कि दुनिया इन चीज़ों से भरी हुई है और ये व्यक्ति इनका सामना नहीं करना चाहता, इनसे बचकर निकलना चाहता है। वेल, who doesn't, खैर कौन नहीं चाहता, कौन बचकर निकलना नहीं चाहता। Everybody I know wants to escape. मैं जिसे भी जानता हूँ वो सभी बचकर निकलना ही चाहते हैं। But they don't wander down into any third level at Grand Central Station. पर वो मेरी तरह ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन के किसी Third Level पर भटकते नहीं रहते। चार्ली बोलता है कि अगर मेरा ग्रैंड सेंट्रल का Third Level देखना एक मेंटल डिसीज है जो कि अकॉर्डिंग टू साइकेट्रिस्ट इसलिए आई कि मैं दुनिया की जो टेंशन्स हैं, परेशानियाँ जो हैं, उनसे बचना चाहता था, इसलिए मैं किसी Third Level पर पहुँच गया। तो फिर इस दुनिया में ऐसा कौन है जो परेशानियों से बचना नहीं चाहता? सभी चाहते हैं, पर हर कोई मेरी तरह तो Third Level पर नहीं पहुँच जाता ना। ये उसने लॉजिक दिया अपने Third Level के एग्जिस्टेंस के बारे में।
But that's the reason he said, पर उसने कहा यही तो कारण है। And my friends all agreed, पर और उसकी बात से मेरे सारे दोस्त जो थे वो अग्री कर गए। Everything points to it, it he claimed, they claimed, उन्होंने दावे के साथ कहा कि तुम्हारे हर एक एक्शन इस बात की ओर इशारा करता है, जैसे कि माई स्टैम्प कलेक्टिंग, मेरा स्टैम्प्स को कलेक्ट करने का शौक, for example, that's a temporary refuge, ये एक टेम्पररी रिफ्यूज है फ्रॉम रियलिटी। उसने कहा कि जो तुम उस डर से बचने के लिए करते हो, जैसे कि तुम्हारा स्टैम्प कलेक्ट करने का काम, ये सब एक टेम्पररी रिफ्यूज है फ्रॉम रियलिटी। किससे? वास्तविकता से। यानी आमतौर पर इंसान क्या करता है, जब वो डरता है, वो परेशान होता है, तो वो कुछ अलग काम करता है, जैसे कोई म्यूज़िक सुनता है, कोई इंस्ट्रूमेंट प्ले करता है, कोई खेलने चला जाता है, कोई बॉक्सिंग करता है, कुछ ऐसे हैं जो नशा करते हैं। पर ये सब चीज़ें एक टेम्पररी रिफ्यूज होती हैं, आप कुछ समय के लिए उस समस्या को अवॉइड कर पाते हैं, बाद में वो लौट कर ही आती है। ठीक है, यही बात उसने कहा। वेल मे बी, खैर हो सकता है, but my grandfather did not need any refuge from reality. अब वो इसका भी लॉजिक देता है चार्ली कि मेरे ग्रैंडफादर जो थे वो भी स्टैम्प कलेक्टिंग का शौक रखते थे, उनको तो रियलिटी से बचने की ज़रूरत नहीं थी ना, क्योंकि things were pretty and nice, pretty nice and peaceful in his day, क्योंकि स्थितियाँ बहुत अच्छी और शांतिपूर्ण थी उनके समय में। उनके समय में तो ये फियर वॉर ये सब चीज़ नहीं थी, ऐसा चार्ली कह रहा है। पर ऐसा कब हुआ है, ऐसा कौन सा ज़माना रहा होगा जहाँ पर कोई डर, कोई चिंता, कोई असुरक्षा रही ना रही हो। हर ज़माने की अपनी अपनी प्रॉब्लम्स थी और रही हैं और आगे भी रहेंगी। पर एक्चुअली क्या है, चार्ली को उसके दादाजी ने जो भी बताया वो सब अच्छा अच्छा और पॉजिटिव था, और वो उनके समय को उन्हीं बातों को बेस बना के इमेजिन करता है, इसलिए उसको अपने दादाजी का ज़माना बिल्कुल अच्छा लगता है, सिक्योर लगता है। तो इसी बात का लॉजिक देकर वो कहता है कि मेरे दादाजी को तो कोई ज़रूरत नहीं थी रियलिटी से बचने की, क्योंकि उनके ज़माने में स्थितियाँ बहुत अच्छी थीं। फ्रॉम ऑल I here, जितना कि मैंने सुना है। And he started my collection, और उन्होंने ही मेरा कलेक्शन शुरू करवाया था। It's a nice collection too, ये बहुत अच्छा कलेक्शन है। ब्लॉक्स ऑफ फोर, चार चार ब्लॉक्स हैं और practically every US issue, practically US में, अ, बनने वाले हर एक डाक टिकट के चार चार, अ, ब्लॉक्स हैं, फर्स्ट डे कवर्स भी हैं एंड सो ऑन। वो सब चीज़ें हैं जो कि पोस्ट, अ, डिपार्टमेंट में छपती हैं। President Roosevelt collected stamp too, you know, तुम जानते हो कि प्रेसिडेंट रूजवेल्ट जो थे यूएस प्रेसिडेंट, वो भी शौक रखते थे स्टैम्प कलेक्टिंग का। तो देखिए ये थी इस चैप्टर की शुरुआत, जिसमें सैम ने कुछ लॉजिक दिए चार्ली की बीमारी के बारे में। चार्ली ने उसको क्रॉस क्वेश्चन किया कि वो बीमार नहीं था, उसके लिए उसने भी सॉलिड लॉजिक दिए। आगे इस चैप्टर के अंदर स्टोरी शुरू होगी जो कि हम कल से शुरू करेंगे, ठीक है। तो इसको एक बार देखिए, मैं इस चैप्टर को बहुत स्लो पढ़ाऊँगा क्योंकि इसमें से क्या है, इंटरनल क्वेश्चन कम आते हैं, एक्सटर्नल ज़्यादा आते हैं। आपकी पढ़ने और रीडिंग की जो कैपेसिटी है उसके ऊपर क्वेश्चन ज़्यादा पूछे जाते हैं, तो थोड़ा सा ध्यान से ये छोटा सा हिस्सा जो है इसको पढ़िएगा, तो उसमें से क्या-क्या चीज़ें निकलती हैं वो आप लोग समझिएगा, क्योंकि इससे जुड़े हुए कुछ क्वेश्चंस मैं आपको अभी भेजूंगा, देखिए आप उनको आंसर कर पाते हैं या नहीं, ठीक है। Thank you so much.